हलो वीवर्स कैसे हो आप लोग और भाई सभी का स्वागत है मेरे चानल पर मिरे नाम धुरूव है तो सामने आप मरून कलर यानि की ओपिलेंट रेड कलर में देख रहे हो बले नो यह इसका जीटा मॉडल है सेकेंड टॉप जो की मैनूल ट्रांस्मिशन में देख पा रहे हो बाई पहली बात तो इसकी जो प्राइज है एक शोरूम कॉस्ट आ जाती है आट लाग चप्विस अजार वहीं पर ऑन रोड प्राइज नौ लाग पच्पन अजार क्या-क्या चीज़े मिल रही है इस प्राइस पॉइंट में वही देख लेते हैं तो अगर आप लेने का प आपको डॉट आपको LED DRLs टाइप आपको मिल जाएंगी फॉग लांप इस गाड़ी में नहीं आते हैं यह कस्टमर ने एकसेसरी में लिये हैं स्टिल आप ले भी सकते हो बट इसमें नहीं आते हैं यह एकसेसरी है क्रोम एलेमेंट आपको इसमें मिल जाते हैं ग्रिल में भी आपको chrome garnish मिल जाएगी यहाँ पर और कुछ design आप देख सकते हो सुजुगी का logo गाड़ी की जो चोड़ाई आती है ना 1745 mm की गाड़ी की चोड़ाई है सो second row में जब तीन लोग बैठते हैं वो कितने comfortably बैठ पाएंगे वो अंदर चल के देख लेता है गाड़ी की जैसी मैं side profile से आपको दिखाऊँ ठीक है तो आप सबसे पहले तो length और height इसकी अपनी screen पर देख सकते हो उसके बाद आ जाते हैं यहाँ पर wheels पर तो यह 16 inch के wheels हैं जो आपको alloy wheels मिलता है silver color में और इनकी profile है 195 55 R 16 inch तो आगे आपको disc brake मिल जाता है also 170 mm का भाई गाड़ी में ground clearance मिलेगा electronically adjustable और retractable over vms मिलेंगे fully electrical है LED turn indicator भी यहीं मिल जाता है यहाँ पर window line में आपको chrome element मिल जाता है जो की काफी अच्छा लगता है यहाँ पर आपको b pillar matte black में मिल जाएंगे window visor accessories है नीचे यह chrome garnish आप देख पा रहे हो यह भी accessories यहाँ पर मिलता है और यह door edge guard हाला कि जो door handles हैं यह आपको chrome में ही मिलते हैं इस गाड़ी में passive request sensor driver और passenger दोनों side पर आपको यह चीज मिल जाती है उसके अलावा गाड़ी के अगर मैं rare profile check out कर रहा हूँ तो यह कुछ ऐसे rare profile से दिखती है यह alpha model है जो इसके just उपर आता है यह zeta model है तो फरक आप देख लो alloys में यह चीज़ों का है उसके बाद आपको high mount stop lamp regular antenna मिलता है कोई भी shark fan antenna नहीं आता यहाँ पर ready focus rare washing wiper यहाँ पर आपको reverse parking camera मिल जाता है हाला कि जो turn indicators और reverse light है वो आपको halogen में मिल जाएंगे गाड़ी में पीछे चार ultrasonic parking sensors आपको दिये जा रहे हैं boot की अगर मैं बात करूँ 318 liter का boot space आपको इसमें बलेनों में मिलता है boot luggage lamp यहाँ पर भाई यहाँ पर मिल जाते ग्रॉसरी hook एक ही साइट पर मिलता है ग्रॉसरी hook सीट जो है 60-40 स्प्लिट है पार्शल ट्रे आपको मिल जाएगी यह तो accessory है पका इसके नीचे फाबरिक माट देती है company और जस्ट उसके नीचे आपको spare wheel आपको steel rim में मिलता है यहाँ पर और अगर मैं इसकी profile की बात करूँ भाई यह एक size छोटा है 15 इंची का आपको मिलता है जो आपका स्टेपनी हो जाती है बाकी सब चीज़े आप यहाँ पर देख सकते हो so यह है इसकी डिक्की के regarding also गाड़ी में 37 लीटर्स की fuel tank capacity बलेनों में आपको दी जाती है so यह है full इसके exterior के बारे में अब देखो मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा यहाँ पर अगर आप मारूती की कोई भी गाड़ी लेने का प्लान कर रहे हो बाई 50 से 55,000 रुपए तक के discount चल रहे है new year के बाद में pricing increase हो जाएगी so अगर आप Mumbai थाने पनवेल कहीं से भी आसपास से हो यहां contact कर लो आपको सारी details मिल जाएंगी regarding जो भी offers चल रहे है please and numbers पे contact याद से कर लेना फाइदे की बात है simple मैं इतना बता रहा हूँ अब interior से मैं पहले तो इस गाड़ी के music system को बंद कर लेते हैं यहाँ पर so यहाँ पर आप देख सकते हो आपको leather full stream मिलती है soft touch padding यहाँ पर दी है जो कि बहुत अच्छी और premium अब यह base model में भी यह soft touch आता है यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर leather दिया है इतर chrome में आपको door handle मिल जाएगा सारे electric windows auto down and auto आप आपको driver side पर मिलता है lock and unlock button यह हो आर वीम के controls speakers आपको यहाँ पर मिल जाते हैं twitters भी आपको इस गाड़ी में मिल जाएंगे so six speaker system का setup है उसके बाद अगर मैं seat की बात करूँ देखो adjustable headrest आपको गाड़ी में front में और rear दोनों में मिलेंगे हाला कि fabric of holds भी दी है इस price point में कई न कई थोड़ा partial leather देते वो भी अच्छा रेता यहाँ पर आपको height adjustable feature मिलता है also airbags की आप देख सकते हो why is गाड़ी में न 6 airbags आते हैं जो कि एक बहुत ही बड़ा plus point है क्योंकि इस price point में six airbags देना यह एक बहुत अच्छी चीज है मारूती की तरफ से देन उसके बाद यह हैं इसके कुछ interiors अच्छे और premium लगता है अगर आप पीछले बलेनों से इसको compare करते हो जैसे flat out dashboard मिल जाता है then floating आपका infotainment system यहाँ पर आ जाता है उसके अलावा steering wheel से start करते तो flat bottom steering wheel यानि के D-cut steering wheel audio mounted controls आपको मिल रहे हैं और इस steering wheel की अगर मैं बात करूँ भाइट telescopic steering wheel आपको यहाँ पर मिलता है जो की भाई बहुत साही चीज है height adjustable driving seat steering wheel telescopic है तो multiple तरीके के लोग इसको चला सकते है अपने adjustment या requirement के इसाब से उसके अलावा fog lamp जो install किया है company ने उसका switch यहाँ पर दिया है headlight leveler यह है आपका ideal start stop और यहाँ पर आपको मिल जाता है engine start stop button उसके अलावा यह AC vents के around थोड़ा black piano finish silver element जो यहाँ तक जा रहा है यह थोड़ा premium बना रहा है cabin को और अच्छा लग रहा है दिखने में फीका फीका नहीं लग रहा है अगर आप ध्यान से देखते हो black silver dark blue या navy blue जिससे कहते हैं और यह इंटीरियर यहां तक है तो यह चीज़े अच्छी लग रही है अब बात करते हैं इसके instrument cluster के बारे में ठीक है यह है इसका analog plus digital instrument cluster टैकोमेटर यहाँ पर यहाँ पर आनलोग में यह इसका temperature time है यहाँ temperature है यहाँ automator reading है उसके अलावा और क्या-क्या चीज़े मिलती है इसमें तो वह checkout करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो average view economy आपको मिल जाएगी उसके अलावा यह सारी चीज़े आप देख सकते हो driving time सारा analytics total idle start stop time clock आपको मिल जाएगी तो यहाँ पर torque and power figures आप इसको मिल जाती है उसके अलावा आपको इसमें instantaneous consumption यह सारी चीज़े आपको मिलने वाली है इसका जो instrument cluster आपको सारा important data आपको देता है जो की बेस मॉडल से ही standard है इस गाड़ी में जो की अच्छी बात है यहाँ पर 12 watt का socket USB port आपको मिल जाएगा इस तरफ अगर आप देखते तो space है two cup holders है यह है इसका five speed manual transmission गहर नो मीचे आपको leather of full street मिल जाती है so leather of full street chrome element silver treatment यहाँ पर यह सारी चीज़े बहुत ही premium बना रहा है इस गाड़ी को समझ रहा है हॉन भी मैं बताना भूलिया यह देखो dual हॉन है यानि की दो हॉन का इस्तमाल किया है और अगर मैं wiper के थ्र lighting दिया है यह बहुत सई चीज़ कर दी इस गाड़ी में उसके अंदर space थोड़ा हला कि कम है उपर यहां पर आप देखते हो तो हला कि कोई ticket holder इस तरफ तो नहीं दिया है cabin lights आपकी दो yellow color में यहां पर दी है और एक आपकी halogen यहां पर दी है तो भाई बहुत अच्छी चीज बहुत सारी brands cost cutting करती हैं सिर्फ एक चोटी सी यहां दे देंगे आगे की तरफ center में भी नहीं देते बड़े तो light की कोई कमी नहीं है इसके cabin में IRVM manually आपको यहां पर मिल जाता है और आपको उसके बाद आपको यहां पर vanity mirror मिल जाएगा glove box की बात करूँ तो ठीक है अच्छा बड़ा size का glove box है गाड़ी के size के हिसाप से safety features की बात करते है तो over speed warning मिलती है 80 की speed पे single beep and 820 की speed पे continuously beep होता है उसके अलावा आपको इस गाड़ी में six airbags मिल जाते है ABS EBD brake assist आपको इसमें दिया जाता है इदेन उसके बाद लॉकिन security में engine immobilizer, central locking speech and sink door lock और child safety lock जैसे features आपको इस गाड़ी में offer करे जाते हैं तो भाई यह है इस गाड़ी का front cabin अब rare cabin चेक आउट करते है ठीक है और also comfort भी अच्छा है seat की cushioning ना जादा hard है ना जादा soft है तो अच्छी है seat की cushioning ठीक है इतना कोई दिक्कत नहीं होगा और गाड़ी है आपना काफी planted लगती है ठीक है रोड को एकदम पकड़ के ऐसे चलती है stability भी यहाँ पर आपको मिलेगी और काफी मजा आपको इस गाड़ी को चलाने हो थोड़ा confidence अच्छा देती है अब पीछे का cabin चेक आउट करते है और फिर engine and mileage के regarding बात कर लेंगे ओके तो यह मैं अपन कि कोई twitter पीछे नहीं है यह आपके हो गए soft cushioning यहाँ भी है कोई cost cutting नहीं की यहाँ पर आपके window controls आ जाते है आप दोनों तरफ अगर देख सकते हो यह आपके adjustable headrest आपको मिल जाते है कोई armrest आपको इसमें नहीं मिलता उसके अलावा इसको कर लेते हैं थोड़ा यहाँ पर य अब अगर मैं यहाँ पर बैट के दिखाऊं यह देखो यह जो आगे वाली seat है तेरी height के accordingly मैंने adjust की थी अब देखो knee room भाई गजब का knee room leg room बहुत अच्छा है इस गाड़ी में ठीक है उसके अलावा headroom से कोई problem नहीं है यहाँ पर retractable handlebar coat hook के साथ है यह सारी चीजे and also quarter glass भी यहाँ पर दिया है ठीक है सु भाई यह है full इसके rare cabin के regarding अब engine के अगर मैं बात करूँ इसमें 1.2 लीटर का 4 cylinder आपको petrol engine दिया जाता है 88 bhp और 113 newton meters of talk produce करता है mileage के अगर मैं बात करू 22.3 का company claim करती है यहाँ पर mileage यह गाड़ी CNG में भी आती है आप उसके लिए भी जा सकते तो बट स्टिल pricing difference काफी हो जाता है तो दोस्तो इस price point में सबसे अची बात automatic climate control वो सारी चीजे प्लस आपको जो leather soft touch finish आपको across the car दिया है height adjustable then telescopic steering wheel यह सारी चीजे है ना इसको अच्छा boot space then 170 mm का ground clearance यह सारी चीजे हाला कि थोड़ी safety rating में थोड़ा कम हो जाती है जब आप इसक अब भी एक बार देख सकते हो तो आपको गाड़ी कैसी लगी comment section में बताओ कुछ भी सवाल है पूछ सकते हो नहीं तो भाई best है instagram पर connect कर लो detailed showroom की मैंने दी है description में वो भी check out कर लो so bye guys take care and see you next time